जय हिंद, मैं हूं तेजेश चौहान, local vocal news के खास कार्यक्रम गाजियाबाद मांगे मोर में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत हम आपको तमाम तरह की समस्याओं और लोगों के विचार सुनवाते हैं ताकि उन लोगों की समस्या संबंधित अधिकारी और विभाग तक जा सके। आज हम जा पहुंचे हैं गाजियाबाद के कविनगर इंडस्ट्रियल एरिया में, यानी कि गाजियाबाद इंडस्ट्रीज फेडरेशन के बैनर के नीचे कविनगर इंडस्ट्रियल एरिया एसोसिएशन के लोग हमारे साथ जुड़े हैं। तमाम तरह की समस्याओं पर हम इनसे चर्चा करेंगे। लॉकडाउन से लेकर के और अब तक यानी किसान आंदोलन तक आने वाली तमाम समस्याओं के बारे में हम इनसे जानकारी करेंगे और इसकी इनकी जो समस्याएं हैं उनके विभाग तक या संबंधित अधिकारियों तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। इससे पहले हम चर्चा करें, मैं आपको बता देना चाहता हूं, local vocal news एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो छोटी से छोटी समस्या और बड़ी से बड़ी खबर को आप लोगों तक लेकर के आता है। इसकी खबर समझ सुनने के लिए या पढ़ने के लिए आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाएं और local vocal news app download करें ताकि आप सभी खबरों से रूबरू हो सकें। अब हम चर्चा करते हैं यहाँ के जो उद्योगपति हैं, जो हमारे साथ जुड़े हैं, किस तरह की समस्या इन लोगों के सामने आती है। सबसे पहले मैं आपसे ही शुरुआत करूंगा, आपका पूरा परिचय, आपका काम और क्या मेन समस्या लॉकडाउन में आपको झेलनी पड़ी।
मेरा नाम रमित गोयल है और मेरी प्रेशर कुकर बनाने की फैक्ट्री है मैट्रिक्स ब्रांड से, और मैं पचास लोगों को पचास लोगों को यहाँ पर मेरी लेबर है तो मैं उनको कार्य देता हूँ। तो जो सबसे बड़ी समस्या लॉकडाउन में आई है वो मैं कहना चाहूँगा सरकार से कि गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल तो सुविधाएं दी हैं, लोन्स की दी है कि, मगर उसमें कोई डायरेक्ट हेल्प उन्होंने नहीं करी है कि मैं कहूँ कि उन्होंने ये कहा कि आपको हम इतने पैसे देते हैं और इस पर कोई ब्याज नहीं है। तो सबसे बड़ी मेरी समस्या है, शिकायत सरकार से सिर्फ यही रहेगी कि उन्होंने कोई भी फाइनेंशियल हेल्प इस तरीके से नहीं करी है। उन्होंने लाखों के लाखों करोड़ों के पैकेज उन्होंने अनाउंस करे हैं सरकार ने, मगर कोई भी डायरेक्ट हेल्प नहीं है कि आपको इतने पैसे हम देते हैं और इस पर कोई ब्याज नहीं है। और दूसरी बात कि आ, हमारी जो इंडस्ट्री दो महीने बंद रही थी, तो मेरे हिसाब से सरकार को थोड़ा सा उसमें टाइम पीरियड कम करना चाहिए था, क्योंकि दो महीने में काफ़ी हमारा लॉस हो गया है। और जैसे कि बिजली की भी समस्या बहुत जताई थी कि हमें हमें पूरा का पूरा बिजली का बिल देना पड़ा, उसको सरकार को कम से कम एक महीने दो महीने की उसमें रिलीफ देना चाहिए था। तो और लेबर को भी, लेबर की वजह से भी काफ़ी परेशानी रही, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बंद रहे, जिसकी वजह से लेबर जो दूर की थी वो इंडस्ट्री में आ नहीं सकी। और जब इंडस्ट्री हमारी फिर से स्टार्ट हुई उसके बाद वो लेबर यहाँ वहाँ चली गई, क्योंकि हम उनको बुला नहीं पाए और वो दो तीन महीने हमारे यहाँ काम कर नहीं पाए।
जैसे आपने बताया कि आपकी लेबर चली गई, तो अब दोबारा से जैसे आई है, अब दोबारा काम पटरी पर कितना परसेंट आ चुका है या आने में अभी परेशानी हो रही है?
मेरे हिसाब से अभी तक 60-70 परसेंट काम ही पटरी पे आया है। मतलब कि अगर 10 परसेंट तो मैं कहूँगा कि ये डायरेक्ट लॉस इंडस्ट्री को 10 से 15 परसेंट लॉस तो इंडस्ट्री को हो रहा है कि जिसके यहाँ अगर मान लो 100 आदमी काम करते हैं तो उसको 100 आदमी जो लॉकडाउन के बाद वो 100 पूरे नहीं कर पा रहा। अगर उसको 80 की ज़रूरत है, मान लो अगर 80 की ज़रूरत है तो वो आदमी पूरे नहीं कर पा रहा, क्योंकि जो आदमी ट्रांसपोर्टेशन की वजह से छः आठ महीने तक आ नहीं पा रहे हैं तो वो अब हमारे यहाँ अब वापस नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हमने जी अब खेती शुरू कर दी, हम आठ महीने से आपने हमें पूछा नहीं, तो वो वो कार्य में दोबारा नहीं हमारी फैक्ट्री में आ नहीं पा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी समस्या है।
मैं अरुण शर्मा प्रेसिडेंट हूँ गाज़ियाबाद इंडस्ट्रीज़ फेडरेशन का, जो हमारे जनपद के औद्योगिक संगठनों का महासंघ है और कविनगर इंडस्ट्रियल एरिया एसोसिएशन का। हमारी फेडरेशन के अंतर्गत बाईस हज़ार इंडस्ट्री जनपद में पंजीकृत हैं और पिछले डेढ़ साल के अंतराल की अगर आपने मुझसे बात कही है तो पूरी इंडस्ट्री बहुत कठिन दौर से गुजर रही है। आज़ादी के बाद भी जो मंदे का दौर हुआ करता था, तब भी लोगों को कुछ इनकम उससे हो जाती थी। कोरोना काल के दौरान लगभग छः माह इंडस्ट्री बंद रही, उसके बाद परमिशन के साथ कुछ इंडस्ट्रीज़ चल पाई, लेकिन बेहद दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि हमारी राज्य सरकार ने या भारत सरकार ने जो भी घोषणाएँ की, उन घोषणाओं को धरातल पर वो नहीं उतार पाए। जैसे हमारे मुख्यमंत्री जी की घोषणा थी कि लॉकडाउन के दौरान जो बिजली के बिल हैं उनका मिनिमम चार्जेस इंडस्ट्री से नहीं लिया जाएगा, लेकिन वो बिल आज तक भी एक साल हो गया, सभी के सभी शत प्रतिशत जमा हुए, कोई रिलीफ नहीं हुआ। जनपद स्तर पर जो उद्योग बंधु की बैठक जिलाधिकारी महोदय की अध्यक्षता में होती है, मंडलीय स्तर पर कमिश्नर महोदय की अध्यक्षता में होती है, इवन राज्य स्तर पर जिसमें चीफ सेक्रेटरी उत्तर प्रदेश बैठते हैं, हमने पिछले एक साल में अलग-अलग बैठकों में इस मुद्दों को उठाया, लेकिन किसी भी प्लेटफॉर्म पर कोई हमें इंडस्ट्री को रिलीफ नहीं मिला। दूसरा, जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कोविड के दौरान एक उद्योगों के लिए एमएसएमई पैकेज की घोषणा की थी, पाँच लाख करोड़ रुपए, मुझे फिगर याद है, पुरान चार छः महीने पहले की बात, बैंक मैनेजरों को वो पैसा दिया गया था कि भाई इंडस्ट्री को आप कोविड के दौरान फाइनेंस कर देंगे, लेकिन वो कोई पैकेज जो था वो लोन ही था, कोई इंटरेस्ट फ्री पैकेज नहीं था। हमारी उस समय भी ये मांग थी कि ड्यूरिंग कोविड आप चार महीने के लिए, छः महीने के लिए जिन इंडस्ट्री वालों के बैंक अकाउंट अच्छे हैं, जो टाइम से अपना पेमेंट करते रहे हैं, उन्हीं इंडस्ट्री के लिए। हमने ये नहीं कहा था आप सबको बांट दीजिए पैसा। जो लोग रीपे कैपेसिटी में अच्छे हैं, उनका ए प्लस रहा है पुराना कैरियर, उन लोगों को आप दे दीजिए और छः महीने के अंतराल में वो इंटरेस्ट फ्री लोन वापस कर दें। क्योंकि इंडस्ट्री वाले ने अपना कच्चा माल उसके यहाँ रखा रहा, उसका भुगतान किया। लेबर किसी के यहाँ सौ लोगों से एक हज़ार लोगों तक की इंडस्ट्री गाजियाबाद में है, सभी लोगों को घर पे बैठा के सैलरी दी। क्योंकि लेबर विभाग और मुख्यमंत्री जी का आदेश था कि किसी भी श्रमिक का उत्पीड़न ना हो। तो इंडस्ट्री के उत्पीड़न के बारे में किसी ने क्यों नहीं सोचा? हम लोगों ने बिजली के पैसे अपने पास से दिए, लेबर के पैसे अपने पास से दिए, कच्चा माल जो आ गया था उसके पैसे अपने पास से दिए। हमारे लिए किसी ने नहीं सोचा। कोई कोविड पैकेज के नाम से हमें घोषणा कर जो भारत सरकार ने की थी, एमएसएमई के लिए पैकेज नहीं था, वो लोन ही था कि आज आपके पास अगर छः रुपये का लोन है तो इस पैकेज में आप आठ रुपये कर लीजिए। तो पैकेज नहीं है। एक तो सबको ये भ्रमित किया गया माननीय वित्त मंत्री द्वारा कि हम एसएमई को पैकेज दे रहे हैं। What is the meaning of package? Package होता है विदाउट इंटरेस्ट। इन्होंने तो हमारा लोन ही बढ़ा दिया कि अगर इनके खाते में छः रुपये हैं तो आप सात कर दो, विद इंटरेस्ट कर दो। तो ये पैकेज नहीं हुआ। घर बैठा के हम लोगों को अपने मिनिमम चार्जेस, किसी भी डिपार्टमेंट ने कोई रिलीफ नहीं दिया। जिसके जो जीएसटी ड्यू थे वो उन्होंने एक महीना डेट जरूर आगे बढ़ा दी, लेकिन जमा हुए। तो मुझे बेहद निराशा हुई कोविड के दौरान।
किस तरह की समस्या का सामना आपको करना पड़ा?
मैं रवि जैन, हम कविनगर इंडस्ट्रियल एरिया में हम लोग बाथरूम टैप्स बनाने की फैक्ट्री है और लॉकडाउन से और यहाँ तक का सफ़र बहुत ही कठिन रहा है, क्योंकि आज हमारी इंडस्ट्री में सारा मैनुअल काम होता है, लगभग सत्तर अस्सी लेबर और डायरेक्ट हमसे जुड़ी हुई है और इनडायरेक्ट छोटे छोटे वेंडर्स हैं, टेंपू वाले हैं, रिक्शे वाले हैं, ये सब हमसे जुड़े हुए हैं। उस टाइम पे प्रोडक्शन हमारी सभी की पूरी बंद रही और हम लोगों को उनको रोटी, खर्चा, पानी, सैलरी, दवाई सब के लिए पैसा देना ही होता था। और हम लोगों ने सड़क पे निकल निकल के भी काम किया कि जो लोग भूखे हैं, हम लोगों ने हर तरीके से उनकी मदद करने की कोशिश करी। और इसमें सरकार की तरफ से हमें आज तक भी कहीं कोई हेल्प नहीं मिली है कि जो हम लोगों ने लॉकडाउन के टाइम पे किया और अपनी लेबर को पूरे पूरे पैसे भी दिए हम लोगों ने, पूरी तनख्वाहें दी गई हैं और जो उस समय उनको एक्स्ट्रा ज़रूरत थी वो सब भी ज़रूरतें पूरी की गई हैं। और उस टाइम पे कहीं से कोई पैसा नहीं आ रहा था हम लोगों के पास और हम लोगों को सरकार से उम्मीद थी कि एस आई या पी एफ की तरफ से लेबर के लिए हम लोगों को फंडिंग मिलेगी और हम लोग उस चीज़ को वहाँ पे यूज़ कर सकेंगे, पर अभी तक भी हमें वहाँ से कोई किसी तरह की हेल्प नहीं मिली है। और जो अभी हम लोगों के इस समय काम करने की स्थिति है कि जिस समय लॉकडाउन के बाद फैक्ट्रियाँ खुली हैं तो हम लोग 20-25% लेबर के साथ ही काम कर रहे थे, तो प्रोडक्शन ना के बराबर थी। अब तक भी हमारी चेन पूरी तरीके से चालू नहीं हो पाई है प्रोडक्शन की। और इस समय भी स्थिति है कि अभी एकदम लॉकडाउन के बाद से सारे मटेरियल्स में, हर चीज़ में, पेट्रोल डीजल में इतनी ज़्यादा तेज़ी आ गई है कि काम करना बहुत मुश्किल हो रहा है। और जो रेटों में इस समय लगभग 25 से 30 परसेंट की तेज़ी है, हम लोग उन रेटों पे काम नहीं कर पा रहे, हम लोगों को पुराने रेटों पे ही काम करना पड़ रहा है, जिस वजह से इंडस्ट्री बंद के कगार पे है और इंडस्ट्रियों को चलाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है।
कविनगर इंडस्ट्रियल एसोसिएशन का होटल इंडस्ट्री के सदस्य हूँ और hotel diamond palace Kavinagar industrial area Ghaziabad में स्थित में हमारा होटल और बैंक्वेट है। मैं आपको सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूँगा कि कम से कम आपने हमारा दर्द और दुख को जानने की कोशिश की और ताकि इसको आगे आप बता सकें।
मैं ये बताना चाहूँगा कि अन होटल एंड बैंकेट इंडस्ट्री एक हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है और आज की डेट में अनऑर्गेनाइज सेक्टर लेबर की बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट का सोर्स है, जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर को एम्प्लॉयमेंट देती है। लेकिन लॉकडाउन के दौरान स्थिति सबसे ज़्यादा जो बदतर हुई है, वो सबसे ज़्यादा बदतर हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री की हुई है, जिसमें होटल, बैंक्वेट और ये सब का काम बंद हो गया बिल्कुल भी। और ऑर्गेनाइज सेक्टर के तो जो लेबर रहती है वो सब जगह रहती है, हमारे यहाँ भी रहती है। दिक्कत तो लॉकडाउन के दौरान परेशानी बहुत ज़्यादा आई है और आज आज तक भी हम लोग नहीं उभर पाए हैं, चूँकि और काम धंधे तो शुरू भी हो गए हैं, जो ज़रूरी चीज़ थी उनके काम शुरू हो गए हैं, लेकिन हम लोग के काम उस तरह से नहीं शुरू हुए हैं, क्योंकि आज भी बहुत से होटल ऐसे हैं, आप उठा के देख लीजिए, वो आज खोल भी नहीं पाए हैं, वो आज सारे बंद पड़े हुए हैं लॉकडाउन के बाद, आज भी नहीं खुले हैं।
लॉकडाउन के बाद।
तो लेकिन सरकार का इस ओर कोई भी ध्यान नहीं, इस इंडस्ट्री के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं है। हमारा बहुत बहुत ज़्यादा अपेक्षा थी इस बार की बजट में हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के लिए केंद्र सरकार शायद कोई कदम उठाएगी, ऐसा कोई कदम भी उन्होंने नहीं उठाया ताकि जो है हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री को जो है कोई लाभ मिल सके। और चूँकि एक बात और स्पष्ट मैं बताना चाहूँगा कि इस बजट में हमारी अपेक्षा ये थी कि शायद केंद्र सरकार इस बजट में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में बहुत ज़्यादा कुछ छूट इनको ज़्यादा देनी चाहिए थी, क्योंकि आज जब किसी लोगों के पास पैसे नहीं है तो जो ज़मीन जायदाद इकट्ठी करके इन्होंने रख रखे हैं ताकि उसकी लिक्विडिटी बनाने के लिए जो लोग बेच रहे हैं उसमें ज़रूरत से ज़्यादा टैक्सेस भरने पड़ रहे हैं लोगों को, ताकि अपने, लेकिन उसमें सेक्टर रेट से तीस तीस परसेंट चालीस चालीस परसेंट प्रॉपर्टियों के रेट कम है, लेकिन केंद्र सरकार ने केवल दस परसेंट की छूट दी है इनकम टैक्स में कि आपको जो है उसमें कैपिटल गेन में दस परसेंट की छूट मिलती है, जो कि बिल्कुल ना के बराबर है। ये काफ़ी अपेक्षा थी इस बार हमें कि बजट में शायद इसकी घोषणा होनी चाहिए।
मतलब इस बजट से भी निराशा है कुछ ना।
बिल्कुल निराशा है, बिल्कुल निराशा है कि हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के लिए कुछ भी इन्होंने कहीं कुछ नहीं किया।
बहुत ही दुखद बात यह है, जो मैं आपका ध्यान इस पर आकृष्ट करना चाहता हूँ कि पता नहीं क्या मजबूरियाँ प्रशासन के सामने थीं कि जब हम अपनी लेबर को भोजन भी दे रहे हैं, उनको रहने की व्यवस्था भी कर रहे हैं और उनको वेतन भी दे रहे हैं, उसके बावजूद उनको यहाँ से पलायन का जो उन्होंने जो बनाया प्रोग्राम बनाया और हम आज जो हमारी इंडस्ट्रीज़ की दुर्गति हो गई है उसके लिए स्पष्ट रूप से पूरे पूरे रूप से प्रशासन जिम्मेदार है कि उन्होंने यहाँ पर यातायात के वो साधन उपलब्ध कराए जो कि एक पर्यटन में भी उपलब्ध नहीं होते हैं। उनको उनको पता नहीं क्या उनको आकृष्ट किया इस तरफ और उन सारी लेबर को हमारी को वहाँ हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ में बस लगा दी और वहाँ बस लगा लगा करके उनको उनके घर उनको जो है पहुँचवा दिया। आज उसकी वजह से आज हमारे जो भाइयों ने बताया कि हमारी इंडस्ट्री 30-40 परसेंट लेबर के साथ काम कर रही है और लेबर की आज जो ये समस्या उत्पन्न हो गई है वो इसी वजह से हुई है कि हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ में बस लगा दी और उनसे लेकर हमारे यहाँ के रुकी हुई लेबर को और वहाँ से जो है उनको पलायन करवा दिया गया। ये एक बड़ी बड़ी समस्या रही। ये तो मैं लॉकडाउन की पीड़ा आपको बता रहा हूँ।
अब जो दूसरी बात है इंडस्ट्री की, और अब ये बजट भी आया है, बहुत ही शर्मनाक बात यह है कि हम स्टील इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ। एक रुपया इंडस्ट्री हमारे स्टील में बढ़ जाता है तो उसका बहुत बड़ा इफेक्ट होता है। ये कोर इंडस्ट्री है, उसकी महंगाई हर चीज़ पे बढ़ जाती है। पंद्रह रुपए किलो स्टील इंडस्ट्री बैठे, क्या ये आज इस, इस सरकार की आंख हैं नहीं है, आंख बंद हैं, इनको ये नहीं दिख रहा पंद्रह रुपए किलो स्टील लोहे पे बढ़ गया, ये आग लग गई देश के अंदर। एक आज कोई गरीब आदमी खाना खा, जितनी महंगाई बढ़ गई है उसका जो कारण है इनकी समझ में ही नहीं आ रहा, काहे का बजट है, ये क्या कर रहे हैं, इनकी क्या नीति है। हम तो बहुत परेशान, पंद्रह रुपए किलो हम तो नहीं समझते पूरे मतलब कि ये लोहे पे बढ़ जाएगा तो और, और सब सामानों का क्या होगा, क्या हाल होगी। तो सरकार का पता नहीं कहाँ क्या कहाँ खोई हुई है, कहाँ ध्यान है कहाँ नहीं है। हम तो बहुत ही निराशाजनक स्थिति में हैं।
इंद्र त्यागी, उद्योग कुंज वेलफेयर एसोसिएशन महासचिव। मेरी मीनाक्षी वायर प्रोडक्ट जो स्टील वायर की मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो लॉकडाउन के टाइम में दो हाँ स्टील वायर, उसको मैल स्टील बोलते हैं हम लोग जो है।
स्टील वायर।
स्टील में तो बहुत प्रोडक्ट होते हैं, उसमें मैल स्टील है। दो महीने लॉकडाउन के अंतर्गत जो है बिजली का बिल, इंस्टॉलमेंट, फाइनेंस, इसकी बहुत बड़ी जो है वो हम लोगों को परेशानी हुई। और जब काम जब काम करने का समय आया उस टाइम लेबर जो है वो जानी शुरू हो गई। बड़े मुश्किल से लेबर को हमने रोका, उसके बाद धीरे धीरे काम आया। और जो फाइनेंस की प्रॉब्लम जो सरकार ने दिया उसमें ब्याज वगैरह में कोई छूट नहीं मिली हम लोगों को, ब्याज वगैरह में कोई छूट नहीं मिली जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे। तो जो वर्किंग हमारी थी वो ब्याज और इंस्टॉलमेंट में ही चली गई। उससे उसकी वजह से हम लोगों को जो है फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ही काम जो है वो हम चला पा रहे हैं। और स्टील के जो रेट हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए, कभी बढ़ते हैं कभी घटते हैं। तो जो मार्केट में फ्लक्चुएट आता है, सपोज़ करो तीन चार महीने में जो पैसे थोड़े थोड़े करके प्लस की तरफ हम आए तो वो एक हफ्ते के अंदर शेयर मार्केट की तरह वो डाउन आ जाते हैं। तो इसलिए इंडस्ट्री चलाना बहुत मुश्किल काम हो रहा है हम लोग।
क्या आप सुझाव देना चाहते हैं सरकार को फिलहाल हमारे माध्यम से?
आपके माध्यम से एक तो जो स्टील के प्राइस हैं कम से कम तीन महीने के लिए वो फिक्स हों। जैसे गवर्नमेंट अपने प्रोडक्ट को तो जो जैसे विशाखापट्टनम स्टील प्लांट हुए, सेल वगैरह हुए, वो तो मार्केट में रेट बढ़ा देते हैं या रूमर कर देते हैं स्टील की प्राइस बढ़ने जा रहे हैं। लेकिन जो एट्टी सेवेंटी परसेंट की इंडस्ट्रीज हैं वो प्राइवेट सेक्टर की हैं, वो इस तरीके से रेट बढ़ाते हैं जैसे शेयर मार्केट बढ़ता है। जब हम लोग माल खरीदने का नंबर आता है, दूर से माल आता है, जब तक उसको बनाने की तैयारी आती है उससे पहले पहले वो रेट डाउन हो जाते हैं। तो कम से कम एक तीन महीने के लिए एक स्थिर रेट की जो है हाँ फिक्स हो।
इंडस्ट्री की हालत बहुत खस्ता है सर, एमएसएमई ख़ास तौर पे सरकार बहुत जोर लगा रही थी कि एमएसएमई में हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, मगर अभी तक कोई भी ऐसे ही काम नहीं हुआ है जिससे एमएसएमई को कोई राहत मिले। किसी तरह की कोई राहत नहीं मिली है।
सरकार ने पहले भी बहुत सारी घोषणाएं करी, जो पैकेज वगैरह दिए, उसमें एमएसएमई को कोई भी प्राप्त नहीं हुआ। और हम इस बजट में भी ये चाह रहे थे कि कोई एमएसएमई के लिए कुछ करें। जैसे अभी जीएसटी है, लागू हुआ है, जीएसटी में इतनी सारी प्रावधान हो गए हैं, इतनी रिटर्नें हैं, इतनी मुश्किलें हैं, हर एक आदमी को उसका खर्चा बढ़ गया है सीएस का और वकीलों का, जिससे वो अपने इसको इसको निवारण कर सके। मगर बहुत डिफ़िकल्ट है इस वक्त, ये चीज़ें उनको सुधार करना चाहिए था। दूसरा, एमएसएमई को खास राहत देनी चाहिए थी, कोई पैकेज देना चाहिए था जिससे इंटरेस्ट रेट्स हैं या और तरह की सहूलतें देनी चाहिए थी। दूसरा, ये हमारा केमिकल का काम है, इसमें इस वक्त मार्केट में रेट्स इतने बढ़ चुके हैं, तीस तीस चालीस परसेंट रेट बढ़ चुके हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो एंटी प्रॉफिटिंग का जो क्लॉज थी जीएसटी में वो कोई लागू नहीं होती, जो मर्जी अपनी मर्जी से रोज़ के रोज़ रेट बढ़ रहे हैं, गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है उनके ऊपर। ये कंट्रोल करना चाहिए ताकि इंडस्ट्री स्थिर होकर चले। ये नहीं है कि रोज़ रेट बढ़े रोज़ कम हो, तो छोटी इंडस्ट्री तो बिल्कुल ख़त्म हो रही है इसी चक्कर में।
कहीं ना कहीं मतलब इंडस्ट्री को भी पूरी तरह से ध्यान देने की या मॉनिटरिंग की आवश्यकता है ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो और महंगा माल महंगा ना हो।
नेचुरली जो छोटी इंडस्ट्री है उसके माई बाप तो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए कि ये चीज़ें जो बड़ी कंपनियां हैं इतने रेट बढ़ा रही हैं, छोटियों पे असर होता है। ये जैसे त्यागी जी ने भी बताया कि ये रेटों का दो तीन महीने का तो स्टेबिलिटी होनी चाहिए ना, कि दो अभी हम लोग किसी से ऑर्डर लेते हैं, माल खरीदने जाते हैं तो माल महंगा होता है और लॉसेज वॉसेज ये हो रहा है। तो ये थोड़ा सा कंट्रोल नहीं है, बिल्कुल ही किसी चीज़ का कंट्रोल नहीं है।
मेरा नाम शिवम गर्ग है। हम लोग एक्चुअली पैकेजिंग इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं। हमारा बेसिकली पीपी थ्रेड का काम है। जितनी भी सारी पैकेजिंग इंडस्ट्री है, जहाँ भी कुछ भी ए ए टू जेड कुछ भी पैक होएगा, धागा ज़रूर लगेगा वहाँ पर। तो एक तरीके से लॉकडाउन के बाद सारी पैकेजिंग इंडस्ट्री बहुत इफेक्ट करी है, क्योंकि कहीं से कोई डिमांड नहीं आई है। तो काम बिल्कुल ज़ीरो रहा था। तीन चार महीने हम लोगों ने लेबर को बिल्कुल बिठा के पैसे दिए। तीन चार महीने बाद भी जैसे भाई साहब ने बताया था कि लेबर सिर्फ 25 से 30 परसेंट आई थी, उसमें भी प्रोडक्शन कॉस्ट हम लोगों ने, आप मानिए बीस रुपये किलो पर माल बन रहा है और हम लोगों ने तीस तीस पैंतीस पैंतीस रुपये किलो पर आगे बाज़ार में फीड कराए। वो भी हमारी हम लोगों की मजबूरी थी, क्योंकि हम लोगों को इंडस्ट्री बंद नहीं करनी थी, हम लोगों को भी एक जगह पर स्टैंड करना था। तो हम लोगों ने उस दौर को किसी ना किसी तरीके से निकाला। बट जिस हिसाब से बजट आया है और सारी चीज़ें हमारे सामने हैं, बड़ी दिक्कत दिक्कतदाई हैं फिर इंडस्ट्रीज़ के लिए।
फिलहाल अगर माना जाए तो कितने लोगों को आप रोजगार देते हैं, कितने लोग लोगों का चूल्हा जलता है आपके उससे?
Almost hundred to one twenty five workers आज काम कर रहे हैं हमारी लोग इंडस्ट्री में। तो बड़ी दिक्कत वाला काम है इस समय हमारे साथ।
देखिए, इन्होंने बताया ये पैकेजिंग इंडस्ट्री से जुड़े हैं और इनका कहना है कि जिस तरह से अभी इनके यहाँ पर सौ से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, सौ से ज़्यादा लोगों के घर के चूल्हे जल रहे हैं। निश्चित तौर पर जिस तरह से बजट आया है, तमाम तरह की परेशानी सामने आई है।
जो इनके घर भी कहीं ना कहीं इफेक्ट होंगे। और अभी तमाम इन उद्योगपतियों से हमारी बात हुई है, इन्होंने जिस तरह की बात बताई है वाकई वह सोचने वाली है, क्योंकि गाजियाबाद एक ऐसा स्थान है जो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री गाजियाबाद में है और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू गाजियाबाद से सरकार को जाता है। उसके बाद भी यहाँ के उद्योगपति पूरी तरह से सरकार के बजट या अब तक की नीतियों से निराश हैं। लेकिन हम पूरा प्रयास करेंगे इनके जो सुझाव आए हैं इन सुझावों को संबंधित अधिकारी और विभाग तक पहुंचाएं और इनकी समस्या का कहीं ना कहीं समाधान करा पाएं। गाजियाबाद से लोकल वोकल के लिए तेजेश चौहान।